नमस्कार दोस्तों, civil engineering support के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, अगर आप अपने घर का लुक बढ़ाना चाहते हैं, आप अपने घर के फ्रंट एलिवेशन पे बहुत ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहते हैं दोस्तों, तो आप सिंपली एक अपने घर में बढ़िया सा गेट लगवा लीजिए। यकीन मानिए दोस्तों, घर के लुक के साथ साथ आपका जो फ्रंट एलिवेशन जो आपने बहुत अच्छे तरीके से नहीं भी करवाया होगा तो उसको भी ये बहुत हद तक कवर कर देता है। क्योंकि गेट अगर शानदार रहेगा तो आपका पहला इंप्रेशन ही सही जाता है। दोस्तों, इस गेट को बनवाने में चलिए जान लेते हैं कि कितना खर्चा आया है, साथ ही साथ किस तरह से इसको बनवाया गया है, ताकि आप जब अपने लिए ऑर्डर प्लेस करने जाएं तो आपको किसी चीज़ की दिक्कत ना हो। सबसे पहले कॉलम का साइज है नौ बाई नौ का। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं गेट के फ्रेम का। फ्रेम देख रहे हैं दोस्तों, तो ये जो फ्रेम है गेट का वो डेढ़ इंच बाई तीन इंची के पाइप में बनाया गया। ये पूरा का पूरा गेट दोस्तों पाइप और सीआई पाइप के डिजाइन के कॉम्बिनेशन से बनाया गया है। दोस्तों अगर बात कर लेते हैं ये फ्रेम के बाद में, अगर ये फ्रेम की अगर बात कर ली जाए तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से दोस्तों डेढ़ बाई तीन इंच का फ्रेम में बनाया गया है। अगर बात कर लेते हैं फ्रेम के बाद जो सबसे ज़्यादा पाइप इस्तेमाल हुआ है उसका डायमेंशन की बात कर लीजिए, साइज़ की बात कर लीजिए, तो वो है एक बाई तीन का, मतलब एक इंच मोटा है और तीन इंच ये चौड़ा है दोस्तों। अब बात कर लिया जाए कि आखिरकार सीआई पाइप के दोनों साइड जो पाइप दिया हुआ है, ci design के दोनों साइड, वो दोस्तों है एक इंच बाई अढ़ाई इंच का। उसके बाद दोस्तों दो स्क्वायर पाइप भी आपको दिख रहा होगा जो कि है डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच का। अब दोस्तों बात कर लेते हैं पाइप के अलावा इसमें ci design का हल्का फुल्का डिज़ाइन आपको देखने को मिल रहा है। बहुत ज़्यादा ci design का इस्तेमाल नहीं किया गया है, और लेकिन दोस्तों इस गेट को काफ़ी डिसेंट लुक के साथ बनाया गया है दोस्तों। काफ़ी सिंपल के साथ साथ ये अच्छा लगता है। और अगर बात कर लेते हैं कि ये गेट को बनवाने में कितना रुपये खर्च हुआ है, तो सिर्फ और सिर्फ गेट की अगर मैं आपको अंदाज़ा दूं तो ये गेट का वज़न जो है वो 312 किलोग्राम का है। अगर रेट की बात कर लेते हैं तो इस तरह के गेट दोस्तों 108 रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से बनाया जा रहा है। ये दो चार पाँच रुपये लोकेलिटी के हिसाब से ऊपर नीचे भी होता है। तो इस गेट को बनाने में जिसका साइज़ 6 फीट बाई 11 फीट है, 6 फीट ऊंचा है दोस्तों और 11 फीट ये लंबा है, चौड़ा है, और इसको बनवाने में पूरा का पूरा दोस्तों तैंतीस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये का खर्च आया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो कंप्लीट होगी। धन्यवाद।